Welcome back after the break. मैं हूं शिल्पा और हमारे साथ हैं विश्व प्रसिद्ध आयुर्वेदाचार्य डॉक्टर Partap Chauhan, जो कि दे रहे हैं आपकी समस्याओं का आयुर्वेदिक उपचार। प्रोग्राम के दौरान आप लोग हमें कॉल कर सकते हैं on zero one two nine four zero double eight one five two. और हाँ, प्रोग्राम खत्म होने के बाद भी आप लोग हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। लगातार हम स्क्रीन पर हमारे नंबर्स फ्लैश कर रहे हैं, आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं क्योंकि आपकी सेवा में उपलब्ध है जीवा के एक्सपर्ट टीम ऑफ डॉक्टर्स जो आपको पर्सनलाइज्ड कंसल्टेशन दे सकते हैं। That's called free medicine, doctor at your doorstep. जी हाँ, फ्री कंसल्टेशन का फायदा जरूर उठाइए, इसका लाभ जरूर उठाइए, क्योंकि आयुर्वेद कुदरत का ऐसा चमत्कार है जो कठिन से कठिन रोगों को जड़ से निकालकर ठीक कर सकता है। So please, I request you, please make use of this facility. Doctor साहब, चर्चा को आगे बढ़ाते हैं और आपसे पूछना चाहूंगी कि बहुत सारी skin प्रॉब्लम्स होती है जो कि काफी गंभीर होती है, जैसे सोराइसिस है, eczema है।
जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
इसमें लोग बहुत ट्रीटमेंट भी लेते हैं, एंटीबायोटिक्स तक लेते हैं, लेकिन ये बीमारियां जड़ से ठीक नहीं होती।
हम्म
तो इसमें आयुर्वेद क्या कहता है?
बिल्कुल आपने सही सही प्रश्न ये किया है, क्योंकि definitely they are very deep rooted, काफ़ी गहरी उनकी जो है पकड़ होती है, जड़ उनकी जो है, और बहुत ही भयंकर रोग ये माने जाते हैं। भयंकर इसलिए कि ठीक ही नहीं होते, सप्रेस हो जाते हैं, कई बार दवाई खाते हैं लोग, ठीक नहीं होते।
जी। हम्म हम्म हम्म
हमारे आयुर्वेद में भी जब ऐसे रोगी आते हैं तो उनको हम सबसे पहले बता देते हैं कि देखो भैया, एक साल कम से कम दवाई खानी पड़ेगी, क्योंकि लोगों को ना पता नहीं हमारे यहाँ आकर के क्या हो जाता है।
हम्म
वैसे वो बीस साल से सोराइसिस है उसको और कुछ नहीं हुआ, लेकिन हमारे यहाँ कहते हैं जी कितने दिन लगेंगे, पहला क्वेश्चन ही पूछते हैं, सर ये बताओ कितने दिन में ठीक होगा, हाँ कितने दिन में ठीक होगा।
हफ्ते भी नहीं, महीने भी नहीं, दिन।
तो मैं कई बार पूछ लेता हूँ उनसे, मजाक करता हूँ, मैं हंसता हूँ कि आपने जो पुराने डॉक्टर से पूछा कभी प्रश्न? कह रहे जी उनसे तो नहीं पूछा, क्योंकि उन्होंने कहा कि इसका इलाज ही नहीं है। तो बीस साल आपने वहां लगा दिए, जो कह रहा है कि इलाज ही नहीं है उसी के पास जा रहे हो, फिर भी वो मना कर रहा है कि इलाज नहीं है उसी के पास जा रहे हो। हम जो कह रहे हैं कि हम इलाज कर देंगे आपका, तो कम से कम थोड़ी शांति करो, एक महीना <laughs> दवाई खाओ, क्योंकि बहुत ही डीप इसकी जड़ होती है सोराइसिस की, eczema की।
जी। हम्म हम्म
डेफिनेटली पित्त है मेनली, वात का भी इन्वॉल्वमेंट आ जाता है, कभी कभी तीनों दोष इसमें इकट्ठे हो जाते हैं, तो उसकी हमें जो पूरी संप्राप्ति समझनी पड़ती है, डायग्नोसिस करना पड़ता है।
हम्म
इसके बाद जो है मेनली अगर इसमें बहुत अच्छा ट्रीटमेंट होता है, अगर दर्शक को मैं बता देना चाहता हूँ, अगर आपके भी कोई ऐसे मित्रगण या कोई फैमिली में हैं तो विरेचन का बहुत फायदा है इसमें। पंद्रह दिन आप आ जाएं हमारे यहाँ पर तो विरेचन क्या पूरा गंदगी बॉडी का अंदर से एक बार साफ हो गया।
जी।
ऑफ कोर्स उसके बाद दवाई खानी पड़ेगी, दवाई कम से कम जो है एक साल तो डेफिनेटली मान के चलिए आप, क्योंकि पाँच छः महीने लग जाते हैं कई बार दिखने में पूरा प्रॉपर रिजल्ट्स, उसके बाद जड़ को निकालना, कई बार तीन एक महीने में कुछ होता ही नहीं है।
हम्म हम्म जी जी। हम्म हम्म
कई बार पेशेंट कहता है जी किसी दिन आराम लगता है, किसी दिन नहीं लगता है।
औषध लेनी पड़ेगी। विरेचन बहुत फ़ायदा करता है, डिटॉक्सिफिकेशन करते हैं, दवाई से भी करते हैं, लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो अपने एक्सपीरियंस की बता रहा हूँ मैं दर्शकों, आप भी ज़रा ध्यान से सुनिए। लोग बाग क्यों ठीक नहीं होते हैं? परहेज नहीं करते। हम बार बार पूरा डाइट चार्ट लिख के देते हैं उनको, ये नहीं खाना, ये नहीं खाना, ये नहीं, पर पता नहीं क्यों जीभ कंट्रोल में नहीं है।
हम्म
उनको बोलेंगे भाई चाय नहीं पीना, तो अगली बार आएंगे तीन महीने बाद, सर मेरे को कोई फर्क नहीं पड़ा। तो मैंने कहा क्या चाय पीते हो? सर बस कभी कभार थोड़ी सी पी लेता हूँ, कभी कभार एक पकौड़ा खा लेता हूँ, कभी कभार एक समोसा खा लेता हूँ, कभी कभार खाता हूँ थोड़ी सी कढ़ी। तो ये कभी कभार नहीं चाहिए। मेरे को एक घूंट चाय भी अगर कोई पिएगा तो समझ लो मेरी एक सप्ताह की दवाई बर्बाद, क्योंकि हम इधर से उसको कम कर रहे हैं पित्त को और आप बढ़ा रहे हो, तो वहीं की वहीं रहेगी कहानी, तो ठीक नहीं होगा इस तरह से।
जी जी बिल्कुल।
तो परहेज बहुत इंपॉर्टेंट है डेफिनेटली।
तो अब जी बिल्कुल। अब कॉलर की कहानी सुनते हैं।
जी बिल्कुल।
हेलो, नमस्कार जी, welcome to eternal health. आपका शुभ नाम?
मेरा नाम गजेंद्र है।
जी।
आ, मेरा मैं अलीगढ़ से रहने वाला हूँ।
हाँ जी।
मेरी उम्र पैंतीस साल है। मेरे जोड़ों में दर्द रहने लगा है।
जोड़ों में?
हाँ, जोड़ों में दर्द रहने लगा है डॉक्टर साहब।
तो कहाँ, घुटनों में होता है या सारे जोड़ों में होता है?
नहीं, सारे जोड़ों में होता है।
अच्छा,
पिछले पाँच साल से हो रहा है ये।
पाँच साल, तो अट्ठाईस साल की उम्र में शुरू हो गया आपको जोड़ों का दर्द, बहुत जल्दी शुरू हो गया।
हाँ जी, जल्दी
तो तो आपने कोई ब्लड ब्लड का टेस्ट कराया, एक रूमेटॉइड अर्थराइटिस का आर ए फैक्टर का टेस्ट?
कराया था ब्लड का, तो आर्थराइटिस बताया है मेरे को।
हम्म अच्छा, वो पॉजिटिव आया है?
हाँ जी, पॉजिटिव आया है वो।
हाँ, तो ये देखिए, ये यहीं से हमको पूरा इसका एक निचोड़ मिल जाता है।
हाँ जी।
वो एलोपैथिक टेस्ट है, लेकिन हम आयुर्वेद में भी जो है इसको अपने आम बात से जोड़ते हैं। आपका जो है पेट कैसा रहता है जनरली?
हाँ जी।
पेट साफ होता है, कोई गैस वगैरह होती है, एसिडिटी होती है?
नहीं, पेट मेरा साफ नहीं रहता, मुझे दो बार जाना पड़ता है, एक बार साफ।
हाँ, तो ये ये इसका जड़ यहीं से शुरू होता है। आप अच्छी तरह समझ लीजिए। आयुर्वेद में इस रोग को कहते हैं आमवात। हम लोग इसका इलाज ज़रूर करते हैं क्योंकि ये गंभीर रोग है। इसमें आपको पूरी औषध हम ज़रूर देंगे, लेकिन जब तक आप जो औषध का इंतजाम करें, चाहे अपने लोकली आप किसी वैद्य को दिखाएं या हमारे यहाँ संपर्क करें, तब तक आपको एक चीज़ मैं इसका जो है मूल में बता रहा हूँ कि एक तो अपना खाना बिल्कुल चेंज करिए। उसमें जो है बहुत गरिष्ठ भोजन, तली हुई चीज़ें, मिठाइयाँ, दूध से बनी, विशेष तौर पर दही, पनीर, मक्खन, ये टोटल बंद कर दीजिए आप। दूसरा बादी वाली चीज़, क्योंकि वायु का विकार भी है और आम का भी है, तो उड़द की दाल, राजमा, छोले, गोभी, भिंडी वगैरह टोटल बंद कर दीजिए। एक नुस्खा आप बना लीजिए घर पे और उसको सेवन शुरू कर दीजिए। चार चीज़ें लेनी है आपको, अजवाइन, मेथी, हल्दी और सौंठ। चारों चीज़ों को बराबर बराबर मात्रा में लेके कूट के चूर्ण बना लो। एक चम्मच सवेरे, एक चम्मच शाम को। चाहो तो इसमें थोड़ा भुना हुआ आटा मिला के, गुड़ मिला के लड्डू भी बना सकते हो। कई लोग लड्डू बना के भी खाते हैं, उसके थोड़ा टेस्टी आ जाते हैं।
तो ये जो आपका क्या करेगा, ये सारी चीज़ें आम का पचन शुरू कर देंगी अंदर से, जो आम जम गया जोड़ों के अंदर उसका पाचन शुरू करेंगी। और साथ में नमक गर्म करके कढ़ाई में या बालू रेत यमुना सैंड जिसको बोलते हैं वो आपको मिल जाए, उसकी पोटली बना के सिकाई करिए। थोड़ा सा तेल लगाना, ज़्यादा तेल नहीं लगाना इसमें, कोई मामूली ऐसे उंगलियों पर टच करके पहले तेल लगा लो, उसके बाद उसको पोटली से सिकाई करिए। ये आप तुरंत शुरू कर दीजिए। और इसके बाद जो है किसी भी चिकित्सक से अपने वहाँ पर या हमारे इसकी औषध जरूर मंगाइए। आप पूरी औषध जो है वो ज़रूर खानी पड़ेगी। टाइम इसमें बहुत लंबा लगेगा, ये भी एक बड़ा मुश्किल रोग है, क्योंकि इसको जो है एलोपैथिक में तो एक बार ना इलाज करके ही जो छोड़ देते हैं, या कुछ कॉर्टिजोन स्टीरॉयड वगैरह देते हैं, या मेथोट्रेक्सेट करके ऐसी दवाइयाँ जो होती हैं, पर उनका भी जो है उसको सप्रेस करने में ही फ़ायदा है। वो मतलब इतना ही फ़ायदा होता है कि रोग सप्रेस्ड रहता है, ठीक नहीं हो पाता। तो इसका प्रॉपर इलाज कराइए। और क्योंकि हमारे पास कुछ रिजल्ट्स हैं इसके, इसलिए हम आपको इसका बता रहे हैं कि आयुर्वेद में इसका पॉसिबल है इलाज।
चलो हाँ जी ठीक है जी,
ठीक है जी, हमारे कार्यक्रम में फोन करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Good bye.
Good bye.
तो डॉक्टर साहब, चर्चा को आगे बढ़ाते हैं और आपसे पूछना चाहूंगी, जो विटिलिगो या श्वेत दाग जिसे कहते हैं
जी हाँ जी, ये भी एक बड़ा भयंकर skin का रोग है, पूरा कलर चेंज हो जाता है skin का।
जी,
हाँ जी हाँ जी।
हम्म हम्म जो patches आ जाते हैं, तो आयुर्वेद के अनुसार इसके क्या कारण और इसका क्या उपचार उपलब्ध है आपके पास?
देखिए, ये वाला जो रोग पर्टिकुलरली मैं कई बार अपने जो पेशेंट भी आते हैं उनको मैं बड़ा ऑनेस्टली और सिंसियरली ये चीज़ बताता हूँ, आज दर्शकों को भी बता दूँ, किसी को भी ल्यूकोडर्मा हो, विटिलिगो हो, इधर उधर मत भटकिए, पहले कारण को समझो। कारण इसमें है विरुद्ध आहार। विरुद्ध आहार क्या होता है कि मान लो आप दूध पी रहे हैं, दूध के साथ पराठा खा रहे हैं तो ये विरुद्ध हो गया। दूध पी रहे हैं उसके साथ कोई नमकीन चीज़ आप खा रहे हैं, जैसे कुछ दाल मोठ वगैरह या कोई ऐसी चीज़, चिप्स खा रहे हैं आप, ये आप विरुद्ध हो जाता है। तो दूध का विरोध काफ़ी चीज़ों से, क्योंकि दूध जो है मधुर रस है, मीठा है, तो उसके साथ मीठा ही चलता है, खट्टा भी नहीं चलता और नमकीन भी नहीं चलता।
हम्म हम्म
इसी प्रकार से जब हम भोजन खाते हैं तो कई बार एक ही भोजन में पचास तरह की चीज़ें रख लेते हैं चारों तरफ, तो विरुद्ध भोजन नहीं करना चाहिए।
जी।
दूसरा जो है इसमें पित्त का ही रोल है, फिर भी जो अगर दोषों की बात करें, पित्त का प्रकोप होके वो जो पिगमेंटेशन हमारा, जो इसको हम रंजक पित्त बोलते हैं, जो कि रंजन करता है, skin का कलरिंग देता है, जिसको कि एलोपैथिक में जो आपके वो पिगमेंट बोलते हैं मेलानिन, जो skin का, तो वो जो है उसको डिस्टर्ब, उसको हमारे यहाँ रंजक पित्त जो है वो कंट्रोल करता है।
हम्म हम्म जी। हम्म हम्म मेलानिन जी,
तो रंजक पित्त जब बिगड़ेगा तो वो खराब हो जाएगा। तो पित्त की चिकित्सा इसमें करते हैं। लेकिन जो बात मैं बताना चाहता हूँ उसको ध्यान से सुनिए कि ये रोग जो मैंने अपना एक्सपीरियंस किया है, कम से कम जब आप दवाई शुरू करें तो तीन महीना तो आप बिल्कुल भूल जाओ कुछ भी कि कुछ हो रहा है नहीं हो रहा है, क्योंकि कुछ इसका रिजल्ट दो तीन महीने में ही आता है दवाई का।
हम्म हम्म जी।
तीन महीने के बाद आप ये देखिए कि उसमें कहीं कहीं कुछ ब्राउन स्पॉट्स आ रहे हैं आपके दाग में नहीं आ, अगर आ रहे हैं तो you are very lucky, अगर नहीं आ रहे हैं तो अनफॉर्चुनेटली इससे ज़्यादा और कुछ नहीं हो सकता, क्योंकि जो मैंने देखा है, हमने काफ़ी रिसर्च की है, काफ़ी दवाइयाँ भी बनाई हैं, तो किसी किसी में नहीं भी आता रिजल्ट, वो पता नहीं क्या, क्योंकि आयुर्वेद में ये भी लिखा है कि पूर्व जन्मों के कर्मों से होता है रोग, और उसमें ये भी लिखा है कि यज्ञ करना चाहिए, हवन करना चाहिए, तो वो अभी उस तरह की तो अभी पेशेंट्स को नॉलेज नहीं है, लेकिन फिर भी रिजल्ट्स आते हैं इसमें।
जी। हम्म जी। ओ। हम्म
और जिसको रिजल्ट आ जाए, फिर जो मेन बात बताने वाली है, उसके बाद कितना टाइम लगेगा ये बड़ा मुश्किल है। एक साल, दो साल, तीन चार साल, पाँच साल तक भी लग जाते हैं, पाँच पाँच साल लोग दवाई खाते हैं इसकी। तो ये मैंने अपना एक एक्सपीरियंस बताया जो मैं अपनी प्रैक्टिस में जो देखा, तो लोगों को मैं हमेशा जो है शेयर करता हूँ चीज़ें जो जो कि मैं देखता हूँ अपनी प्रैक्टिस में, ताकि आप लोगों को उसका नॉलेज रहे।
जी। हम्म हम्म
नहीं तो लोग बेचारे क्या बेचारे, रोग ऐसा है भटकते रहते हैं, पैसा बर्बाद करते रहते हैं इधर उधर यहाँ वहाँ, क्योंकि हर कोई आदमी जो है वो बता देगा हाँ ठीक हो जाएगा।
जी जी
आजकल ये बड़ी बीमारी चल रही है कि कोई कहा मैं ये ठीक कर दूंगा, मैं ये कर देता हूँ, मैं कैंसर ठीक कर दूँ, ये ये कुछ पता नहीं होता कौन कब ठीक हो जाए।
जी।
होने को सिरोसिस ऑफ लिवर ठीक हो गया, हमारा एक पेशेंट अभी कल मिलने आया, वो बिल्कुल ठीक हो गया अभी। और ना होने को कई बार जॉन्डिस ठीक नहीं होता, जुकाम ठीक नहीं होता आदमी का।
जी जी जी।
तो ये end of the day I feel very strongly ultimate healer, जो असली जो चिकित्सक है वो ऊपर वाला है। हम लोगों की क्या भावना है, हमारा कैसा जो है एक रोगी के प्रति हमारी क्या कंपैशन है, कितना हम उसके प्रति जो है समर्पित हैं, आई थिंक ये वो देखता है और उसके अनुसार फिर हमें उसी का रिजल्ट मिल जाता है।
हम्म जी। जी जी।
कहने को नाम हमारा हो जाता है तो लोग हमें कई बार आके कहते हैं जी आप भगवान हो, तो वो इसलिए कहते हैं कि वास्तव में हम भगवान नहीं है, भगवान वही ठीक करने वाला होता है। लेकिन क्योंकि हमारे थ्रू हो रहा है तो कई बार हम लोगों को भी इसका आदर मिल जाता है।
हम्म
कई लोग हमारे चरण भी छूते हैं आके, बड़ा अजीब सा लगता है क्योंकि वो सोच रहे हैं हमने ठीक किया इसको। मैं तो स्ट्रांगली मानता हूँ हमारा प्रयास है, हमारी बुद्धि है, हमारा डायग्नोसिस है, हमारी दवाइयाँ हैं, वो उसमें हम पूरी ईमानदारी से काम करते हैं, but he is the boss.
<laughs> बहुत अच्छी बात बताई आपने और दर्शकों को संदेश दे देंगे प्लीज डॉक्टर साहब।
<laughs> संदेश देखिए, आज इतनी अच्छी चर्चा हमने की है skin के लिए। एक ही संदेश है कि कोई भी skin की बीमारी हो आपको और आप बहुत थक चुके हैं इलाज करके, आप हमारे पास आइए, हमसे संपर्क करिए, क्योंकि हमने जो इस पर skin में विशेष तौर पर जो कार्य किया है उसके हमारे चाहे वो एक्ने पिंपल हो, हेयर लॉस हो, चाहे क्रॉनिक पुरानी से पुरानी skin की बीमारियाँ हो, उसमें हमें काफ़ी जो है सफलता मिली है और हम चाहेंगे कि आप स्वस्थ हों और आपका रोग ठीक हो जाए।
बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर साहब, thank you very much.
Thank you ji.
So friends, episode के खत्म होने के बाद भी आप लोग हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। नोट कर लीजिए हमारा पता: Jiva Ayurveda, Jiva Marg, sector twenty one B, Faridabad, Haryana, pin one two one double zero one, India. हमारा ईमेल आईडी है info at Jiva dot com. हमारी वेबसाइट है W W W dot Jiva dot com. हमारा फोन नंबर है zero one two nine four zero double eight one five two. Life is real, life is earnest, the grave is not its goal.
Dust thou art, to dust returnest, was not spoken of the soul. जी हाँ दोस्तों, आत्मा अमर है और एक न एक दिन ये परमात्मा से जरूर मिलेगी। बस इसी बात को ध्यान में रखिए। आप चेहरे को मत देखिए, दिल को देखिए। चाहे आपकी त्वचा काली हो या गोरी हो, it does not matter आपके सर पे कितने बाल हैं, लेकिन अगर आपका मन साफ है, आपका दिल साफ है, that is what matters the most. इसी संदेश के साथ मैं शिल्पा आपसे लेना चाहूंगी विदा। हमारी कामना आपका आनंदमय जीवन। गुड बाय, नमस्कार।